तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल के ऊपर जिसका नाम है Scientific Manish चैनल। आज की वीडियो के अंदर हम लोग अनबॉक्स करेंगे और रिव्यू करेंगे GM nutrition को, जो कि फैमिली सप्लीमेंट है, daily protein जिसका नाम है, उसको हाँ आज लोग हम अनबॉक्स करेंगे और उसके बाद मैं कुछ दिनों बाद फिर इसकी वीडियो इसमें डालूंगा रिव्यू के बाद कि ये किस तरह का प्रोटीन है। ठीक है, तो ये डेली सप्लीमेंट प्रोटीन है जिसको कोई भी ले सकता है बिना किसी प्रॉब्लम के, कोई हेल्थ इशू नहीं होगा। बस आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेनी है कि आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है जिससे आपको ये प्रॉब्लम दे सकते। तो जिनको डायबिटिक है या किडनी की प्रॉब्लम है वो ज़रूर सलाह ले ले। और जो भी लोग भी जीएम यानी गुरुमान भैया को जानते हैं उनको पता होगा कि वो लोग आजकल सप्लीमेंट उन्होंने स्टार्ट किया है बनाना और ये इंडिया में ही तैयार हो रहा है और काफ़ी अच्छे प्राइस पे हम लोगों को मिल रहा है। ठीक,
तो जो GM nutrition है वो गुरुमान जी का है और गुरुमान जी कैलिफोर्निया में टॉप कोच हैं फिटनेस इंडस्ट्री में 20 साल से, पिछले 20 साल से वो ट्रेनिंग दे रहे हैं। आप GM nutrition की वेबसाइट पे जाके उनके प्रोडक्ट चेक कर सकते हैं और फ्री में फिटनेस प्लान भी पा सकते हैं।
daily protein के बारे में तो कुछ इस तरह की बॉक्सिंग है। ठीक है, छः तारीख को हमने ऑर्डर किया था, छः मार्च को, और आज बारह मार्च है, तो ये हमारे घर पहुंच चुका है ब्लू डार्ट के वजह से। ठीक है, तो छः दिन लगे और कुछ इस तरह से ये मिल जाता है हमें daily protein GM nutrition का। चार सौ ग्राम है ये और पाँच सौ रुपये में हमें अवेलेबल हो गया है और कभी कभार डिस्काउंट आता रहता है तो ऊपर नीचे हो सकता है प्राइस। ठीक है, तो मतलब इसमें दिखा रखा है कि इसे कोई भी एज का इंसान, कोई भी बच्चा ले सकता है बिना किसी इशू के। ठीक है, तो एक कंप्लीट फैमिली सप्लीमेंट है जो कि कभी भी प्रोटीन की कमी आपकी बॉडी में ना होने पाए उसके लिए ये है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पूरी तरह से सर्टिफाइड है, ठीक है, लाइसेंस्ड है और इसमें इंग्रेडिएंट्स जो भी दे रखे हैं वो आपके सामने ही है। ठीक है, आज इंग्रेडिएंट लिस्ट मैं डिस्कस नहीं कर रहा, सिर्फ मैं बता रहा हूँ, अभी तक कोई वीडियो नहीं है यूट्यूब के ऊपर, तो हम सबसे पहले इसकी वीडियो बना रहे हैं, तो कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच पाए। तो इसका यूज़ करने का तरीका क्या है, इसको पानी में नहीं लेना है, इसको हमेशा कोल्ड मिल्क में या फिर लुक वार्म गुनगुने दूध में ही लेना है। ठीक है, ये वो वाला प्रोटीन नहीं है जिसको पानी में घोल कर आप ले सको। ठीक है, वर्कआउट के बाद तो दो दो चम्मच ही जो टेबल स्पून होगी उसमें तीस ग्राम आपको मिलेगा पाउडर, उसका वजन जो होगा। ठीक है, और उसको आप मिक्स कर लीजिए दूध के अंदर, चीनी भी डाल सकते हैं थोड़ा बहुत। तो एम आर पी इसमें छः सौ निन्यानवे रुपये छपी हुई है, चार सौ ग्राम प्रोटीन है ये। इसकी यहाँ पे लिस्ट देखेंगे तो आप अपने सामने देख सकते हैं यहाँ पे ठीक है। तो 30 ग्राम सर्विंग पे हमें एनर्जी 110 किलो कैलोरी मिल रही है, प्रोटीन 10 ग्राम मिल रहा है, कार्बोहाइड्रेट 16 ग्राम मिल रहे हैं, शुगर 0.78 है, ना के बराबर, ये 1 ग्राम मान सकते हैं। फैट भी आधा ग्राम से बिल्कुल कम है। Vitamin A, D, E, B one, B two है इसके अंदर, नाइसिन है, पैथोनिक एसिड है, फॉलिक एसिड है, विटामिन बी ट्वेल्व है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो विटामिन बी ट्वेल्व होता है, बी सिक्स होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बॉडी के लिए, तो इसको कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। वैसे इसके अंदर है, मैं सिर्फ जनरली बता रहा हूँ, ठीक है। कैल्शियम, फॉस्फोरस और आयरन भी इसमें प्रेजेंट है, ठीक है। और यहाँ पे हम आ, कह सकते हैं कुछ आर्टिफिशियल स्वीटनर भी डाले हुए हैं ताकि उसमें थोड़ा सा फ्लेवर लाया जा सके। बाकी उनके बाकी प्रोटीन्स में आ, ना के बराबर या फिर है ही नहीं शुगर जो है। तो इनका मेन कंसर्न है, जो जीएम है गुरुमान भैया हैं, उनका मेन कंसर्न है शुगर को लेके कि जो भी रिफाइंड शुगर है वो कोई फ़ायदा नहीं होता उसको खाने का, क्योंकि उसमें कोई आपको बेनिफिट नहीं होता आपकी बॉडी को। बस आप शुगर है, शुगर की मात्रा जो है बॉडी में बढ़ाना चाह रहे हैं तो आप नेचुरल सोर्सेज से ले सकते हैं, मगर आर्टिफिशियल जो घर में सफ़ेद चीनी होती है उसको खाने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आपको बॉक्स यहाँ पे दिखाई देता है। बॉक्स ठीक है, मजबूत है काफ़ी, इसमें देखते हैं खोल के। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये पैक हुआ हुआ है।
तो हम लोग सील को कट कर लेते हैं और सील को कट करने के बाद हमने देखा कि पाउडर कुछ इस तरीके से निकलता है और इसको आपको दूध के अंदर मिलाना है, मिक्स करना है। और इसमें हमें कोई स्कूप वगैरह तो नहीं मिली अभी तक तो, और हम कई दिनों से इसको यूज़ कर रहे हैं, ब्लोटिंग वगैरह कुछ भी नहीं होती है, हमने अच्छे से इसको यूज़ किया है तो हमें तो कोई ब्लोटिंग देखने को नहीं मिली है, ना पेट में कोई प्रॉब्लम हुई है। तो इजीली डाइजेस्ट हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बिस्किट जैसी फ्लेवर सा है और बिस्किट का जैसी स्मेल आती है, थोड़ी सी अजीब सी स्मेल आती है दूध में मिक्स करने के बाद।
तो इनकी कस्टमर केयर भी दे रखा है यहाँ पे, अगर आपको किस कोई भी इशू है या कुछ जानना है तो कस्टमर केयर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ नंबर है, ईमेल आईडी भी दे रखी है, ठीक है। यहाँ पे 18 मंथ तक आप यूज़ कर सकते हैं, बेस्ट बिफोर है इसकी, फरवरी 2020 का ही ये बना हुआ है, मैन्युफैक्चर्ड है और यहाँ पे पंजाब से बन के आ रहा है, ठीक है। तो मेन इनके रजिस्टर्ड है वो यूएसए के अंदर, कैलिफोर्निया के अंदर, और दूसरा यहाँ पे पंजाब अमृतसर के अंदर यहाँ पे है, ठीक है। तो अब हम इसको यूज़ करके देखेंगे आ, कुछ दिन तक, फिर मैं उसकी वीडियो उसके अंदर ऐड करूँगा कि अगर आप देखेंगे तो एक बहुत सारे प्रोटीन की रेंज आ चुकी है आजकल मार्केट के अंदर, तो उसकी कोई लिमिट नहीं है। आप सोच नहीं सकते किस लेवल की ये मार्केट बन चुकी है। सप्लीमेंट मार्केट जो है इंडिया में पैर पसार चुकी है, ठीक है। इसमें बेकार से बेकार प्रोटीन से लेकर अच्छे से अच्छे प्रोटीन भी हैं, मगर लोगों को यूज़ करने का तरीका नहीं पता, ना ही ये पता है कि कौन सा आपको लेना चाहिए, कितने अमाउंट में लेना चाहिए, कब लेना चाहिए, किसको लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए, कितनी आपकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। रिक्वायरमेंट देखनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं डेली प्रोटीन है जिसे आप डेली यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही लिमिटेड अमाउंट में इसमें प्रोटीन है, प्लस इसमें कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, जो कि एनर्जी बनाए रखने में काफ़ी है, सक्षम है। जब हमें खाने से, जो हम खाते हैं, तीन टाइम खाना खाते हैं या जितने भी टाइम बार आप खाना खाते हैं, उसका टोटल प्रोटीन जब कम पड़ने लगे आपकी रिक्वायरमेंट से, तो आपको एक सप्लीमेंट लेना पड़ता है जिसको ऐड करके आप अपनी बॉडी की रिक्वायरमेंट पूरी कर सकते हैं, ताकि आपकी बॉडी में ब्रेकडाउन ज़्यादा ना हो, मसल्स का, सेल्स की ब्रेकडाउन की रिपेयर के लिए, उसके लिए आपको एक प्रोटीन की ज़रूरत होती है। बीमारियों से बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जिनमें प्रोटीन पाउडर का ख़ास इस्तेमाल किया जा सकता है, अगर आप प्रोटीन दूसरे सोर्सेज से ढंग से नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है। तो इसे हमें ध्यान रखना चाहिए, कंसर्न रख के लेना चाहिए भाई ये कि हमारी रिक्वायरमेंट कितनी है। बहुत सारी बीमारियां जो हैं वो प्रोटीन की कमी से होती हैं और कई बीमारियों में प्रोटीन अहम होता है क्योंकि वो इम्यूनिटी को बढ़ाने में और जो है बीमारी से लड़ने में हेल्प करता है। जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस है, टीबी है, उसके अंदर मेनली रिक्वायरमेंट होती है प्रोटीन की, विटामिन डी की, कैल्शियम की। तो ये तीन मिलकर ही इस बीमारी को दूर भगाते हैं, ठीक है। इस बीमारी को लड़ने का एक ही तरीका है, ये तीन चीज़ें मेनली, ठीक है। तो प्रोटीन की कमी ना होने दें अपनी बॉडी के।